के आगे, जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी की है। जब भी हम लॉक या अनलॉक करते हैं तो इसके हॉर्न की साउंड आती है, क्योंकि डुअल हॉर्न के साथ आते हैं। लॉक करेंगे सिंगल बीप, अनलॉक करेंगे तो दो बीप। तो ऐसी कुछ साउंड आती है लॉक और अनलॉक पे। लॉक पे सिंगल और अनलॉक पे दो बीप। और नॉर्मल इसका मैकेनिज्म ऐसे काम करता है कि जैसे हम गाड़ी अब अनलॉक करते हैं, अनलॉक करने के बाद जो भी आपका ड्राइवर साइड डोर अभी ओपन है और जो भी डोर ओपन होगा मीटर में इंडिकेट हो जाएगा। और इस साउंड से बचने के लिए हम आपको एक तरीका बताएंगे कि आप कैसे बच सकते हैं साउंड से। चलिए बंद करते हैं डोर। अब सारे डोर लॉक हैं। अब बताते हैं वो तरीका काम कैसे करेगा। सबसे पहले हमने डोर अनलॉक कर लिया। अब हम इस डोर को पूरा बंद नहीं करेंगे, हम इसे थोड़ा सा बंद करके छोड़ देंगे जैसे बीच में होता है, और आपके मीटर में इंडिकेट करेगा कि हाँ डोर कोई ओपन है। जैसे कि आप देख सकते हैं ड्राइवर साइड डोर ओपन है। अब हम अपनी की से इस डोर को लॉक कर देंगे। रिक्वेस्ट सेंसर काम नहीं करेगा, वो आपको हमेशा बीप सुनाएगा जब भी डोर अजार होगा। तो ऐसी कुछ साउंड आएगी बीप की जब भी डोर अजार होगा। रिक्वेस्ट सेंसर काम नहीं करेगा। हमने की से अब डोर लॉक कर दिया, लेकिन कोई हॉर्न की साउंड नहीं आई हमें, और डोर अभी भी ओपन है हल्का सा। जैसे हम इसे पुश करके बंद करेंगे, आप देख सकते हैं टर्न इंडिकेटर तो चले हैं लेकिन साउंड कोई नहीं आई। तो एक ये तरीके से बचने के लिए, और सारे डोर लॉक हैं, आप देख सकते हैं डोर लॉक है और साउंड भी कोई नहीं आई बंद करने पे। अनलॉक करने पे फिर से वो साउंड होगी। अब देख लो फिर से डोर हमारा जा रहा है, कोई साउंड नहीं। अब वापस हम धक्का लगाएंगे हल्का सा डोर को, रिक्वेस्ट सेंसर काम नहीं करेगा। जैसे हम पुश करेंगे और हमारा डोर लॉक हो चुका है। आपको पता कैसे लगेगा डोर लॉक हो चुका है, क्योंकि इसके जो टर्न इंडिकेटर्स हैं ये फ्लैश होते हैं जब भी आप लॉक करते हो या अनलॉक करते हो। अब जैसे हमने बूट ओपन करा है तो फ्लैश हुआ है इंडिकेटर। अब हमारी गाड़ी भी अनलॉक है। अब जैसे हम की से लॉक करेंगे कोई फ्लैश नहीं हुई, यानी गाड़ी में अभी भी कुछ ओपन है। जैसे हम बूट को क्लोज करेंगे फ्लैश, फ्लैश से हमें पता लग जाएगा गाड़ी अब प्रॉपरली बंद हो चुकी है। जब फ्लैश ना आए तो आप समझ लीजिए गाड़ी का कुछ ना कुछ पार्ट ओपन रह गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं आपकी जो एम I D होगी उसमें हमेशा डिस्प्ले करेगा कि कुछ ना कुछ पार्ट ओपन है, कौन सा डोर ओपन है या अब इसका बूट। जैसे हम बूट ओपन करते हैं अब इसका, हमने ओपन कर दिया बूट, गाड़ी अनलॉक है और आपकी एम I D में भी दिखाएगा कि इसका बूट ओपन है। वो फ्लैश करेगा बूट की तरफ, देखिए ऐसा कुछ। इस पता लग जाएगा हमारा बूट ओपन है। अब हम रिक्वेस्ट सेंसर से क्लोज कर देंगे कार को। अब रिक्वेस्ट सेंसर काम हो जाएगा इसका। पहले बीप आ रही थी अगर हमारा ये वाला जो डोर अजार रह जाता है, लेकिन बूट ओपन होता है तो रिक्वेस्ट सेंसर काम करेगा। जैसे हम बंद करेंगे गाड़ी की फ्लैश इंडिकेट होगी कि अब गाड़ी क्लोज हो चुकी है प्रॉपरली। आप देख सकते हैं हम डोर अनलॉक करते हैं और हम अब जैसे इसका फ्रंट का वो है बोनट, इसे ओपन करेंगे तो वो भी एम I D भी आपके डिस्प्ले कर देगा कि इसका बोनट ओपन है। और हम फिर से डोर क्लोज करते हैं। अब यहाँ से बंद कर दिया हमने। अब देख सकते हैं बोनट ओपन है इसका। हम आपको हल्का सा खोल के दिखा देते हैं। देख सकते हैं बोनट ओपन है। अब हमने की से भी लॉक करके दिखाते हैं आपको। की से लॉक कर दिया है, गाड़ी लॉक हो चुकी है। जैसे ही हम इसके बोनट को क्लोज करते हैं तो आपको फ्लैश दिख जाएगी, यानी अब गाड़ी क्लोज हो चुकी है। तो फ्लैश का भी इम्पोर्टेंट रोल है। अब हम आपको दिखाएंगे कि की से आप गाड़ी ओपन करके साउंड आती है नहीं आती। अगर आपके रिक्वेस्ट सेंसर आपके पास है जो रिमोट है और आप चाबी से ओपन कर रहे हैं तो आपको कोई अलार्म नहीं सुनाई देगा। आप देख सकते हैं कोई अलार्म की साउंड नहीं आई, हमारी गाड़ी ओपन हो चुकी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम की से सिंपली क्लोज भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं क्लोज हो चुकी है गाड़ी। अब दोबारा ओपन करिए और हम अब गाड़ी के अंदर इसका रिमोट रखेंगे और देखेंगे कि गाड़ी लॉक होती है नहीं लॉक होती। हमने गाड़ी का रिमोट रख दिया है और हम अंदर वाले लॉक से बंद करके देख रहे हैं। आप देख सकते हैं गाड़ी बंद नहीं हो पा रही। अब डोर बंद करते हैं और की से हम बंद करेंगे। हमने जैसे ही अब की से बंद किया है तो गाड़ी लॉक हो चुकी है और रिक्वेस्ट सेंसर काम नहीं करेगा अगर रिमोट अंदर भी है तो। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब हम दोबारा लॉक करते हैं, अपने रिमोट को निकालते हैं।
और हम बंद करने की कोशिश करते हैं, लेकिन लॉक नहीं हो पाता। अब रिमोट को हम गाड़ी से दूर रखते हैं। हम जैसे अब रिमोट को हम गाड़ी के ऊपर रूफ पे रख दिया, अब रिमोट यहाँ है और अब हम लॉक करते हैं अंदर से, तो आप देख सकते हैं लॉक हो चुका है। तो गाड़ी काफ़ी स्मार्ट है, इसे पता है कि की अंदर ही है। और अब हम सिंपली की को ऐसे निकाल लेंगे, गाड़ी लॉक हुई पड़ी है। तो ये इसका काफ़ी अच्छा काम है और गाड़ी इस वे में काम करती है। अगर आपके पास नई कार है जिसमें चार फंक्शन आते हैं रिमोट पे, तो आप सिंपली उससे बंद कर सकते हैं, लेकिन पुरानी गाड़ी में ऐसा कुछ है नहीं फंक्शन। नई गाड़ी में तो आप लॉक अनलॉक बटन दबा के साउंड बंद कर सकते हैं।